तो ये जो आज की मुरली है ये अधर कुमारों की भट्टी है। तो विशेष बाबा ने कहा कि भट्टी में आना अर्थात रंग रूप का परिवर्तन करना, ऐसा परिवर्तन करना कि बुराई पूरा गल जाना चाहिए। और विशेष बाबा ने इसमें लक्ष्य दिया कि आप भट्टी में आया मान, आए माना विदेही स्थिति, हम्म, तो पूरा विदेही स्थिति आपका होना चाहिए, यह लक्ष्य बाबा ने दिया। तो बाबा ने कहा कि आप ये जो तिरसठ जन्मों का जो उल्टी सीढ़ी चढ़े हैं वह आपको पूरा नीचे उतरना है। तो सीढ़ी पूरा पूरा अगर उतरेंगे तो आपको चढ़ने में समय नहीं लगेगा। फिर उतरने के बाद चढ़ने के लिए क्या करना है, लिफ्ट में बैठने के लिए आपको क्या करना है, ये बाबा ने बताया। और विशेष सभी को एक अभ्यास आपको पूर्ण रीति से आना चाहिए। वह कौन सा अभ्यास? सहज आप शरीर धारण करना और उतारना, हाँ, तो ये अभ्यास आना चाहिए, ये बाबा ने अंडरलाइन कराया। और आ, ये भी बहुत अंडरलाइन कराया कि आपको इजी रहना है। अगर आप स्वयं इजी रहेंगे तो पुरुषार्थ भी इजी होगा, कार्य भी इजी होगा, सर्विस भी इजी हो जाएगा। फिर बाबा ने कहा आपको एक्टिव रहना है, तो एक्टिव रहने से सफलता मिलेगी, एवर रेडी बन सकेंगे। और ये भी बाबा ने अंडरलाइन कराया कि हमेशा अधिकारी बनकर रहना है, हाँ, तो अधीनपना संपूर्ण रीति से छोड़ देना है। हाँ, तो ये मुरली का सार है। तो जैसे बाबा ने लक्ष्य दिया था कि विदेही स्थिति, तो हम सभी आज विजयी विदेही स्थिति में स्थित होकर बाप दादा के सामने ऐसे ही वतन में बाप दादा के सामने बैठ के सुनेंगे, विदेही होके सुनेंगे। इस पर विशेष अटेंशन देने के लिए बाबा ने कहा।
तो मुरली का सार है फर्श से अर्श पर जाने की युक्तियाँ। तो बाबा पूछ रहे, यहाँ बट्टी में किस लिए आए हो? देह में रहते विदेही हो रहने का अभ्यास के लिए। हाँ, तो बाबा ने शुरू में ही किया कि आप आए किस लिए? विदेही हो रहने के लिए। जब से यहाँ पाँव रखते हो तब से ही यह स्थिति होनी चाहिए। जो लक्ष्य रखा जाता है उसको पूर्ण करने के लिए। हम्म, अभी शुरू से लेके अंत तक विदेही अवस्था कहिए, विदेही स्थिति कहिए, उस लक्ष्य के लिए बाबा क्या कह रहे, अटेंशन भी चाहिए और अभ्यास भी चाहिए। बाप दादा हर एक को नई बात के लिए ही बुलाते हैं। अदर कुमारों को विशेष इसलिए बुलाया है, पहले तो अपना जो गृहस्थ व्यवहार बनाया है उसमें जो उल्टी सीढ़ी चढ़ी है उस सीढ़ी से नीचे उतारने के लिए बुलाया है। हाँ, तो बाबा विशेष हाँ, उद्देश्य क्या बता रहे, उल्टी सीढ़ी पूरा नीचे उतरना है और उल्टी सीढ़ी से उतार कर फिर किस में चढ़ना है? हाँ, तो किस में चढ़ना है? तो बाबा कह रहे अर्श से फर्श पर, फिर फर्श से अर्श पर। उल्टी सीढ़ी का कुछ न कुछ जो ज्ञान रहता है उस ज्ञान से अज्ञानी बनाने के लिए। हाँ, सीढ़ी कैसे उतरना है बाबा कह रहे, उस उल्टी सीढ़ी का ज्ञान से संपूर्ण अज्ञानी बनने और जो सत्य ज्ञान है उनकी पहचान देकर ज्ञान स्वरूप बनाने के लिए बुलाया है। पहले उतारना है फिर चढ़ना है। जब तक पूरे उतरे नहीं तो चढ़ भी नहीं सकते। हम्म, तो उतरने का चढ़ने का गहरा संबंध है। पूरा उतरना, उतरने वाले ही सही में ऊपर चढ़ सकते। सभी बातों में अपने को उतारने के लिए तैयार हो। कितनी बड़ी सीढ़ी से उतरना है, उल्टी सीढ़ी कितनी लंबी है? दो प्रश्न बाबा ने पूछा, कितनी लंबी सीढ़ी है, बड़ी सीढ़ी? हाँ, तो इसमें बाबा ने कहा तिरसठ जन्मों का उल्टी सीढ़ी बाबा ने कहा।
अभी तक जो पुरुषार्थ किया उसमें समझते हो पूरे ही सीढ़ी उतरे हैं कि कुछ अभी तक उतर रहे हो? क्या समझते हैं, पूरा उतरे? पूरी जब उतर जाएंगे तो फिर चढ़ने में देरी नहीं लगेगी। लेकिन उतरते उतरते कहा न कहा ठहर जाते हो। हाँ, तो बाबा कह रहे बच्चों का हाल है, उतरते उतरते कहा ना कहा ठहर जाते। तो अब समझा किस लक्ष्य से बुलाया। हम्म, लक्ष्य ये है, बाबा ने कहा तिरसठ जन्मों में जो उल्टी सीढ़ी चढ़े हो वह पूरा ही उतरना पड़े। हाँ, तो उसमें बाबा ने कहा पूरा उतरे, उतारने के लिए बाबा बच्चों को बुलाया। फिर चढ़ना भी है, उतरना सहज है व चढ़ना सहज है। हाँ, तो बाबा कह रहे सहज है बच्चों को, उतरना सहज है व उतरना भी मुश्किल है। हाँ, इसमें बाबा ने सीढ़ी बताया था। हाँ, तो उस सीढ़ी के हिसाब से चेक कर सकते हम उतरे कि नहीं। अभी आप जो पुरुषार्थ कर रहे हो वह उतर कर चढ़ने का कर रहे हो कि सिर्फ चढ़ने का कर रहे हो? हाँ, तो बाबा पूछ रहे उतर रहे, सिर्फ चढ़ रहे या दोनों काम कर रहे? हाँ, तो असल में दोनों चलते, कुछ मिटा रहे हो कुछ बना रहे हो, दोनों काम चलता है ना। आपको मालूम है लास्ट पौड़ी कौन सी उतरनी है? हम्म, तो ये चेक करने के लिए बहुत अच्छी बात है। अगर लास्ट पौड़ी उतर गए माना पूरा उतर गए, तो लास्ट पौड़ी कौन सी है? इस देह के भान को छोड़ देना है। जैसे कोई शरीर के वस्त्र उतारते हो तो कितना सहज उतारते हो। हम्म, अगर लास्ट सीढ़ी उतर गए तो उसका निशानी क्या है? सहज या शरीर रूपी वस्त्र उतार देते हैं। अगर सहज नहीं माना देहबान में लटके हुए हैं। वैसे यह शरीर रूपी वस्त्र भी सहज उतार सको, सहज समय पर धारण कर सको। सबको यह अभ्यास पूर्ण रीति से सीखना है। इसके ऊपर बाबा ने विशेष अंडरलाइन कराया सीढ़ी उतरने के लिए, और ये बात हर एक को आना चाहिए। कौन सी बात? सहज शरीर रूपी वस्त्र उतरना और धारण करना।
लेकिन कोई कोई का यह देह अभिमान क्यों नहीं टूटता? अगर सहज नहीं होता तो देहाभिमान है। देह अभिमान क्यों नहीं टूटता है? देह का चोला क्यों सहज नहीं उतरता? कारण बाबा पूछ रहे। जिसका वस्त्र तंग टाइट होता है तो उतार नहीं सकते, ऐसे भी यह भी ऐसे ही है। कोई ना कोई संस्कारों में यह देह का वस्त्र चिपका हुआ है, अर्थात तंग टाइट है। हाँ, जैसे स्थूल वस्त्र कहा सिलाई के कारण टाइट हो जाता, तो बाबा कह रहे किसी ना संस्कार में हाँ, लटका हुआ है। हम्म, तो बाबा कह रहे चिपका हुआ है, लटका हुआ है संस्कार में, आत्मा संस्कार में लटकी हुई है, तो ये देह टाइट हो जाता, वस्त्र सहज उतार नहीं सकते। नहीं तो उतारना चढ़ाना, यह देह रूपी वस्त्र छोड़ना धारण करना बहुत सहज है। जैसे कि स्थूल वस्त्र उतारना पहनना सहज होता है, तो यही देखना है देह रूपी वस्त्र किस संस्कार में लटका हुआ है। हम्म, तो अंडरलाइन बाबा ने कराया <coughs> कौन से संस्कार आप, आप पकड़े हुए हैं, पुराने संस्कार, आवेश, क्रोध, जोश, कोई ना कोई संस्कार में चिपका हुआ रहता, तो सहज देह को <coughs> देह को छोड़ना, वस्त्र को छोड़ना मुश्किल हो जाता, तो विशेष उस संस्कार को निकाल देना है। जब सभी संस्कारों से न्यारा हो जाएंगे तो अवस्था भी न्यारा हो जाएगा। हाँ, तो आत्मा राजा बन के उस संस्कार को फिर यूज नहीं करना, उस संस्कार से न्यारा हो जाएंगे तो बाबा कह रहे आपकी अवस्था न्यारी हो जाएगी, वस्त्र को छोड़ना धारण करना भी सहज हो जाएगा। इसलिए बाप दादा कई बार समझाते सभी बातों में इजी रहो। हाँ, न्यारा होने के लिए भी बाबा कह रहे इजी रहना चाहिए, संस्कार से न्यारा होने के लिए। और बाबा ने बहुत बार समझाया मुरलियों में, क्या समझाया कि सभी बातों में इजी रहो। जब खुद सभी में इजी रहेंगे तो सभी कार्य भी इजी होंगे। अपने को टाइट करने से कार्य में भी टाइटनेस आ जाती है।
अगर इजी नहीं तो क्या होगा, कार्य में भी टाइटनेस, अंदर टाइट है तो कार्य में भी टाइटनेस आएगा। वैसे तो जो इतने समय से पुरुषार्थ में चलने वाले हैं उन्हों को अब बहुत ही कर्तव्य में न्यारापन आना चाहिए। हाँ, शरीर से न्यारा, कार्य से भी न्यारा। हाँ, तो बाबा न्यारापन अंडरलाइन करा रहे, <coughs> संस्कार से भी न्यारा होना चाहिए। हाँ, तो न्यारा होंगे तो इजी होंगे। अभी इस भट्टी में जो टाइटनेस है वह भी, और जो कुछ उल्टी सीढ़ी की पौड़ियाँ रही हुई है वह उतारना भी है, और फिर लिफ्ट में चढ़ना भी है। लेकिन लिफ्ट में बैठने के लिए क्या करना पड़ेगा? तो बाबा क्या कह रहे, एक तो चेक करो पूरा उतरे, लास्ट सीढ़ी उतर गए, उसके लिए बाबा ने कहा इजी रहना, न्यारा रहेंगे, इजी रहेंगे। हाँ, तो ये देहबान से सहज न्यारा हो जाएंगे। और अभी बाबा ने कहा उतरना पूरा हो गया तो लिफ्ट में बैठने के लिए क्या करना पड़ेगा? लिफ्ट में कौन बैठ सकेंगे? बाप के लिए सारी दुनिया में लायक बच्चे ही श्रेष्ठ सौगात है। तो लिफ्ट चढ़ने के लिए, लिफ्ट में चढ़ने के लिए बाबा की गिफ्ट बनना है। हाँ, शिव बाबा के लिए हमको गिफ्ट बनना है। तो गिफ्ट बनने के लिए बाबा क्या कह रहे, कैसे बनेंगे गिफ्ट? अगर लायक बच्चे बनेंगे तो यही शिव बाबा के लिए श्रेष्ठ सौगात है। और फिर जो कुछ है वह भी गिफ्ट में देना पड़ेगा। हाँ, बाबा कहते हैं ना, जो भी आपके पास है वो ककपन है। हाँ, ककपन दे के लकपन, तो देना नहीं लेना हो गया। तो जो भी बच गया वो सब शिव बाबा को गिफ्ट में देना। और उससे पहले हाँ, स्वयं को गिफ्ट बनाना है। कैसे बनाएंगे? लायक बच्चे बनेंगे तो बाबा के लिए गिफ्ट बनेंगे। गिफ्ट देनी भी पड़ेगी और बाप की गिफ्ट बनना भी पड़ेगा, तब लिफ्ट में बैठ सकेंगे। <coughs> लिफ्ट क्या करेगा, बहुत जल्दी ऊपर ले जाएगा, मंजिल तक ले जाएगा। तो उसके लिए बाबा कह रहे शिव बाबा को गिफ्ट देना है और आपके पास जो रह गया वो सब कुछ गिफ्ट में दे दो। समझा? हम्म, तो ये बाबा होमवर्क दिए। अभी देखना है दोनों काम किए हैं, गिफ्ट भी दी है, गिफ्ट बने भी है।
हाँ, तो दो बाबा ने अंडरलाइन किया। गिफ्ट को बहुत संभाला जाता है, गिफ्ट को शोकेस में सजा कर रखते हैं। जैसी जैसी गिफ्ट वैसी वैसे शोकेस में आगे रखते हैं। तो हम बच्चे जब बाबा के लिए गिफ्ट बन जाएंगे तो बाबा हम बच्चों को जैसे बच्चे जैसे आप बनेंगे उस रीति उन आपको शोकेस में रखेंगे। तो जैसी जैसी गिफ्ट वैसी वैसी शोकेस में आगे रखेंगे। आप सभी भी अपने आप को ऐसी गिफ्ट बनाओ जो लिफ्ट भी मिल जाए और इस सृष्टि के शोकेस में सभी के आगे आ जाओ। हाँ, तो शोकेस में आगे आ जाए ऐसा गिफ्ट हमें बनना है। तो शोकेस में सभी से आगे रहने लिए अदर कुमारों को दो विशेष बातों को ध्यान में रखना पड़ेगा। शोकेस में जो चीज रखी जाती उसमें क्या विशेषता होती है? बाबा ने पूछा शोकेस की चीज की विशेषता क्या होगी? एक तो अपने को अट्रैक्टिव बनाना पड़ेगा और दूसरा एक्टिव। यह दोनों विशेषताएं खास अधर कुमारों को अपने में भरनी है। यह दोनों गुण आ जाएंगे तो फिर और कुछ रहेगा नहीं। हम्म, यह दो गुण ऐसे हैं कि और कुछ बाकी नहीं रहता, सब कुछ इसमें आ जाता। कहाँ कहाँ एक्टिव बनने में कमी देखने में आती है, तो इस बट्टी से विशेष कौन सा छाप लगाकर जाएंगे? हाँ, बाबा पूछ रहे छाप ठप्पा, हाँ, दो बातों का कौन सा लगाएंगे? यही दो शब्द सुनाया, अट्रैक्टिव और एक्टिव। अगर यह छाप लगाकर जाएंगे तो आपकी एक्टिविटी भी बदली होगी। जितनी जितनी यह छाप व ठप्पा लगाकर जाएंगे उतनी एक्टिविटी भी पक्की और बदली हुई भी देखने में आएगी। हाँ, जितना यह छाप अंदर पक्का धारण होगा तो आपका कर्म भी बदलेगा। अगर ठप्पा कुछ ढीला लगाकर जाएंगे तो एक्टिविटी चेंज में चेंज नहीं देखने में आएगा।
हाँ, तो एक्टिव में ढीलापन है, अट्रैक्टिव में ढीलापन है, तो कर्म में भी परिवर्तन दिखाई नहीं देगा। यह तो सुना था भट्टी में आना अर्थात, हाँ, तो बाबा ने कहा भट्टी में कैसे आना है, विदेही होके आना भट्टी में, ऐसे लक्ष्य बाबा ने दिया। वैसा ही विदेही स्थिति। और आने के बाद <clears throat> क्या करना है, रंग रूप दोनों भट्टी में परिवर्तन करना है। भट्टी में जो चीज आती है उनकी जो बुराई होती वह गल जाती है। जो असली रूप है, असली जो कर्तव्य है, वह यहाँ से लेकर के जाना है। हाँ, तो बाबा कहा, कहा बुराई का परिवर्तन गल जाना चाहिए और असली ओरिजिनल सामने आना चाहिए। क्या बदलेंगे, अभी रंग बदलते रहते हैं, फिर एक ही रंग पक्का चढ़ जाएगा जिसके ऊपर और कोई रंग चढ़ नहीं सकता। हाँ, बाबा कह रहे पुराना रंग निकालना है, बाबा का रंग चढ़ाना है। जिस रंग को कोई मिटा नहीं सके और न मिट सके, न और कोई रंग चढ़ सके, तो अविनाशी रंग बाप का लगाना है। सभी बातों में एक्टिव होना है। बाबा ने ये बात अंडरलाइन किया, सभी बातों में एक्टिव होना है। जैसा समय जैसी सर्विस उसमें एवर रेडी। एक्टिव होंगे तो समय अनुसार एवर रेडी रहेंगे। कोई भी कार्य आता है तो एक्टिव जो होता है उस कार्य को शीघ्र ही समझकर सफलता को प्राप्त कर लेता है। तो एक्टिव होने से सफलता मिलेगा। जो एक्टिव नहीं होते वह पहले तो कार्य को सोचते रहते हैं। हाँ, एक्टिव नहीं तो सोचता स्वरूप हो जाते। सोचते सोचते समय भी गवाएंगे, सफलता भी नहीं मिलेगी। एक्टिव अर्थात एवर रेडी, और वह हर कार्य को परख भी लेगा। हम्म, तो एक बात से कितने आते, एवर रेडी भी होंगे, सफलता भी मिलेगी, हम्म, शीघ्र कार्य को कर सकेंगे, परख सकेंगे। हाँ, तो वो परख भी लेगा, उसमें जुट भी जाएगा और सफलता भी पालेंगे। तीनों बातें उसमें होगी। परख लेगा, हम्म, जुट जाएगा, कार्य भी सफलतापूर्वक कर लेगा। जिसमें भारीपन होता है उनको एक्टिव नहीं कहा जाता। तो उसका ऑपोजिट बाबा कह रहे भारीपन।
पुरुषार्थ में भारी, अपने संस्कारों में भारी, उनको एक्टिव नहीं कहा जाएगा। एक्टिव जो होगा वह एवर रेडी और इजी होगा। हाँ तो बाबा कह रहे अगर भारीपन है संस्कार में हाँ, कहा भी तो एक्टिव नहीं। और जो एक्टिव होगा उन्हें सहज सफलता भी मिलेगी और एवर रेडी भी होंगे, इजी भी होंगे। खुद इजी बनने से सब कार्य इजी, पुरुषार्थ भी इजी हो जाता है। खुद इजी नहीं बनते तो पुरुषार्थ और सर्विस दोनों इजी नहीं होते, मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है। हाँ, इजी नहीं होंगे तो क्या होगा, मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है। तो स्वयं कारण बन गए। मुश्किल क्यों आया? क्योंकि हम इजी नहीं। सर्विस मुश्किल नहीं, लेकिन अपने संस्कार, अपनी कमजोरियां मुश्किल के रूप में देखने में आती है। हाँ, तो क्यों मुश्किल आता? बाबा कह रहे स्वयं के संस्कार, कमजोरियां, स्वयं इजी नहीं है तो मुश्किलातें सामने आएंगी। पुरुषार्थ भी मुश्किल नहीं, अपनी कमजोरियां मुश्किल बना देती है। हाँ, तो क्यों मुश्किल होता? स्वयं की कमजोरी। नहीं तो कोई को सहज, कोई को मुश्किल क्यों भासता? अगर मुश्किल ही है तो सभी को सभी बातें मुश्किल हो, लेकिन वही बात कोई को मुश्किल कोई को सहज क्यों? हाँ, कारण बाबा पूछ रहे, वही बात कोई को मुश्किल कोई को सहज क्यों? हाँ, तो कारण बाबा ने क्या कहा? स्वयं की कमजोरी, हम्म, स्वयं के पुराने संस्कार, इजी नहीं रहना, ये सब बातें बाबा ने कारण बताया। अपनी ही कमजोरियां मुश्किलात के रूप में आती है, इसलिए यह दो बातें धारण करनी है। हाँ, तो दो बातें बाबा ने कहा, छाप ठप्पा कौन सा? एक्टिव, और दूसरा अट्रैक्टिव। तो अट्रैक्टिव भी तब बन सकेंगे जब पहले अपने में विशेषताएं होंगी। आकर्षित बनने के लिए हर्षित भी रहना पड़ेगा। तो जितनी विशेषताएं होंगे उतना आकर्षित, और आकर्षित बनने के लिए हर्षित भी रहना पड़ेगा। हर्षित का अर्थ ही है अतीन्द्रिय सुख में झूमना, ज्ञान को सुमरण करके हर्षित होना, अव्यक्त स्थिति का अनुभव करते अतीन्द्रिय सुख में झूमना, इसको कहा जाता है हर्षित। हाँ, तो कैसे होना है हर्षित? ज्ञान के स्मरण से हर्षित हो गए, अव्यक्त स्थिति का अनुभव से भी हर्षित, अव्यक्त स्थिति से अतीन्द्रिय सुख जिससे हर्षित होंगे।
हर्षित भी मन से और तन से दोनों से होना है। हम्म, कोई रहते तन से हर्षित रहते, हाँ, लेकिन बाबा कह रहे तन से मन से दोनों से हर्षित होना है। ऐसा जो हर्षित होता है वही आकर्षित बनता है। प्रकृति और माया के अधीन न होकर दोनों को अधीन करना चाहिए। हाँ, बाबा ये अंडरलाइन करे, हाँ, कि आपको अधिकारी बनना है, प्रकृति और माया के ऊपर अधीन अधिकारी बनना है। अधीन हो जाने के कारण अपना अधिकार खो लेते हो, तो अधीन नहीं होना है, अधीन करना है, तब अपना अधिकार प्राप्त कर सकेंगे। हम्म, तो बाबा कह रहे अधिकारी बनना है, अधीन करना है, तभी अधिकारी बनेंगे, हम्म, नहीं तो अपना अधिकार खो जाएंगे। तो अधीन नहीं होना है, अधीन करना है, तब अपना अधिकार प्राप्त करेंगे। और जितना अधिकार प्राप्त करेंगे उतना प्रकृति और लोगों द्वारा सत्कार होगा। तो सत्कार कराने लिए क्या करना पड़ेगा? हम्म, तो बाबा पूछ रहे सत्कार कराने लिए क्या करना पड़ेगा? अधीनपन छोड़कर अपना अधिकार रखो। हम्म, कितने अधिकार बाबा ने दिया, कर्मेंद्रियों के ऊपर, प्रकृति के ऊपर, माया के ऊपर हमको राइट दिया। हम्म, तो उस, उसी अधिकार स्वरूप में रहना है। अधिकार रखने से अधिकारी बनेंगे, लेकिन अधिकार छोड़ करके अधीन बन जाते हो, छोटी छोटी बातों के अधीन बन जाते हो, अपनी ही रचना के अधीन बन जाते हो। लौकिक बच्चे तो भले है, लेकिन अपनी ही रचना अर्थात संकल्पों के अधीन हो जाते हो। हम्म, अपनी रचना, संकल्प आपकी रचना है, तो अपने ही संकल्पों के अधीन बन जाते। जैसे लौकिक रचना से अधीन बनते हो, वैसे अब भी अपनी रचना संकल्पों के भी अधीन बन जाते हो। अपनी रचना कर्मेंद्रियों के भी अधीन बन जाते हो। तो अधीन बनने से अपना जन्म सिद्ध अधिकार खो लेते हो। तो बाबा से जो जन्म सिद्ध अधिकार मिला है, अगर अधीन बनेंगे तो वह अधिकार खो लेते हो।
तो बच्चे बने और अधिकार हुआ। हम्म, बाबा के बच्चे बने और बाबा ने पूरा अधिकार दे दिया। सर्वदा सुख शांति और पवित्रता का जन्म सिद्ध अधिकार कहते हो ना। हाँ, तो बच्चे बने और सुख शांति पवित्रता का जन्म सिद्ध अधिकार मिला। अपने आप से पूछो, बच्चा बना और पवित्रता सुख शांति का अधिकार प्राप्त किया। हम्म, पूरा वर्षा ले लिया, अधिकार ले लिया। अगर अधिकार छूट जाता है, हम्म, बाबा ने दिया लेकिन छूट गया, तो कोई बात के अधीन बन जाते हो। हम्म, तो बाबा ने कहा था ना, कर्मेंद्रिय के, प्रकृति के, माया के अधीन बनना, अपने ही संकल्पों के अधीन बनना। हम्म, तो बाबा कह रहे तो अब अधीनता को छोड़ो। <coughs> अंडरलाइन किया बाबा ने, अधीनता को छोड़ो, अपने जन्म सिद्ध अधिकार को प्राप्त करो। यह जो कहते हो कब प्रभाव निकलेगा? हाँ, कहते बच्चे कहते प्रभाव कब निकलेगा? यह प्रभाव भी क्यों नहीं निकलता? कारण क्या है? हम्म, बाबा प्रभाव नहीं निकलने का कारण क्या है? क्योंकि अब तक कई बातों में खुद ही प्रभावित होते रहते, तो जो खुद प्रभावित होता रहता है उसका प्रभाव नहीं निकलता। हाँ, तो बाबा कह रहे आप स्वयं प्रभावित होते हैं इसलिए आपका प्रभाव नहीं निकलता। प्रभाव चाहते हो तो इन सभी बातों में प्रभावित नहीं होना। हाँ, तो बाबा ने कहा ना, प्रकृति, माया, अपनी रचना संकल्पों का, तो इन, इनसे अधीन नहीं होना, प्रभावित नहीं होना। फिर देखो कितना जल्दी प्रभाव निकलता है। अपनी एक्टिविटी से अंदाजा निकाल सकते हो। हम्म, तो बाबा कह रहे अपनी एक्टिविटी से अंदाजा निकालो, अधीन है, अधिकारी है। ऐसा सौभाग्य सारे कल्प में एक ही बार मिलता है। सतयुग में भी लौकिक बाप के साथ रहेंगे। हम्म, तो बाबा कह रहे सारे कल्प में एक ही बार। हम्म, तो बाबा मिला तो ये बाबा के साथ पार्ट एक ही बार मिलता, फिर आत्माओं के ऊपर प्रभावित होंगे, हाँ, तो बाबा फिर नहीं मिलता। सतयुग में भी लौकिक बाप के साथ रहेंगे, पारलौकिक बाप के साथ नहीं। हाँ, तो आत्माएँ तो हमेशा मिलते, लेकिन शिव बाबा संगम पर एक ही बार मिलते। तिरसठ जन्मों में कितना श्रृंगार किया होगा।
भिन्न भिन्न चौरासी जन्मों में कितना श्रृंगार किया होगा। भिन्न भिन्न प्रकार के बहुत श्रृंगार किए। हम्म, बाबा भिन्न भिन्न श्रृंगार बच्चों को कराते हैं। बाप दादा का स्नेह यही है कि बच्चों को श्रृंगार कर शोकेस में सृष्टि के सामने लाए। हाँ, तो बाबा ने कहा था ना, बच्चे आ, बाबा के लिए श्रेष्ठ सौगात, स्वयं को गिफ्ट बनाना है, दो विशेषताएं भर के, और जितना श्रृंगार होगा उतना शोकेस में आगे आएंगे। हम्म, तो सृष्टि के सामने शोकेस में सामने आए। जब सभी संपूर्ण बनकर शोकेस अर्थात विश्व के सामने आएंगे, हम्म, संपूर्ण बनेंगे तो सभी को बाबा विश्व के सामने शोकेस में लाएंगे। तो कितने सजे हुए होंगे, हम्म, तो कितना सजे होंगे। सतयुग का श्रृंगार नहीं, गुणों के गहने धारण करने हैं। हाँ, तो जितने गुण उतना श्रृंगार। हाँ, सतयुग का श्रृंगार नहीं। ओम शांति।
ओम शांति। अभी एक मिनट साइलेंस पे रहेंगे, बाद में रूम में डिस्कशन करेंगे।
ओम शांति। गौरव भाई जी आपने ब्रेकआउट रूम्स बना दिए हैं।
जी दीदी मैंने बनाए तो हैं रूम्स। हम्म।
ओम शांति। अभी हम डिस्कस कर सकते हैं आज की मुरली। क्या कहा आज बाबा ने? टाइम जा रहा है, शेयर कर सकते हैं।
भट्टी में किस लिए आए हो, क्या कहा बाबा ने? हम्म। विदेही बन गए ना सारे? विदेही शब्द का अर्थ क्या समझते हैं हम? कोई बताएँगे? तो बाबा ने इसमें क्या कहा कि विदेही स्थिति का अनुभव करना है, उसके लिए क्या जरूरी है? अभ्यास और अटेंशन जरूरी है। और क्या कहा बाबा ने?
बाबा ने देह के भान को ना छोड़ने का क्या कारण बताया? क्या वजह है कि देह का भान अभी तक छूटता नहीं है? कोई तो शेयर कीजिए, सब मौन में चले गए क्या? हाँ जी रविदीप भाई जी बोलिए। बोलिए भाई जी बोलिए। अच्छा, जिसको भी बोलना है बोल सकते हैं। ओ ओ एक मिनट। अभी हो रहा है?
जी।
हाँ जी, ओम शांति सिस्टर। बहुत देर से ट्राई कर रहे हैं, अनम्यूट हो नहीं रहा था तो अ, हाँ, ओम शांति।
जी।
तो अपने को अ, बाबा बोले कि अपने को अधिकारी आत्मा समझना है।
हाँ जी।
मैं आत्मा सुख, शांति, आनंद और शक्ति की अधिकारी हूँ। और बाबा बोले सदैव अपने को इजी रखना है, हर हाल में आई एम इजी ऑलवेज। अपने को, अ, संस्कारों का मालिक, प्रकृति का मालिक और माया का मालिक बनाना है। तो ये इस तरह से देह अभिमान से अलग, अ, हटना है। ओम शांति।
जी। और?
ओम शांति दीदी। अम, आज बाबा बता रहे हैं कि अ, ये जो चढ़ने और उतरने का अ, खेल है, इसमें अ, जो हम उतरते हैं तो लास्ट सीढ़ी इसमें कौन सी है?
जी।
तो बाबा कह रहे हैं ये जो देह रूपी वस्त्र है, ये इसका अभिमान जो है ये लास्ट सीढ़ी है और इसे हमें छोड़ देना है, क्योंकि सहज शरीर में जैसे वस्त्र उतारना और चढ़ाना इजी होता है, जब हमारा वो वस्त्र जो है कहीं किसी अ, कारणवश टाइट नहीं होता तो वो इजीली चढ़ जाता है। तो ऐसे ही बाबा कह रहे हैं कि जो तिरसठ जन्मों के संस्कारों से ये देह रूपी वस्त्र अगर कहीं भी अटका हुआ है तो उन संस्कारों से जब हम सहज रूप से न्यारे हो जाएँगे तो ये शरीर रूपी वस्त्र चढ़ाना उतारना भी हमारे लिए बहुत इजी हो जाएगा। ओम शांति।
हम्म, ओम शांति।
ओम शांति दीदी। देह में रहते देह के भान से आ, मुक्त मुक्त रहना ही विदेही स्थिति है। देह में रह कर देह के भान से मुक्त रहना
हम्म,
विदेही स्थिति कहेंगे।
जी।
बाबा ने कहा एक्टिव और अट्रैक्टिव रहना है। जो।
जी, हम सब मेन ग्रुप में आ गए हैं, मेन रूम में। अभी हम जो मुरली सुनाए हैं दीदी ने, उनसे बात करेंगे।
ओम शांति। तो आज हम बाबा का होमवर्क याद रखेंगे। तो सबसे पहले बाबा ने कहा विदेही स्थिति, तो विदेही स्थिति का लक्ष्य दिया। दूसरा बाबा ने कहा सीढ़ी पूरा उतरने के लिए लास्ट पौड़ी जो है उसके लिए बाबा ने अभ्यास बताया, बहुत सहज इस शरीर रूपी वस्त्र को छोड़ना और धारण करना। हाँ, उसके लिए बाबा ने कहा संस्कार से न्यारा हो जाना, कौन से संस्कार में चिपक के चिपक के है, लटके है, उससे न्यारा हो जाना। फिर बाबा ने अंडरलाइन किया, आ, हमेशा अधिकारी बन के रहना, अगर अधिकारी नहीं बनेंगे तो अपना अधिकार जो बाबा ने दिया स्वराज्य का, वर्षा का, वह खो देंगे। तो किन किन में अधिकारी, प्रकृति, माया, कर्मेंद्रिय, संकल्पों के ऊपर हमें अधिकारी होके रहना है। फिर लिफ्ट में बैठने के लिए बाबा ने कहा लायक बच्चे बनेंगे, बाबा का गिफ्ट बनना माना लायक बच्चे बनना, और बाकी जो रह गए आपके पास उसे गिफ्ट में देना।
और जैसे बाबा ने कहा, दो विशेषताएं अगर आप में आएंगे तो उस, उसमें कुछ रहता नहीं। हाँ, वही दो बातों का ठप्पा लगाना है, एक्टिव और अट्रैक्टिव। तो ये होमवर्क हम कर्म में लाके बाबा को दिखाएंगे। अभी दो मिनट बाबा की याद में। ओम शांति। मैं ज्योति स्वरूप आत्मा भ्रुकुटी के बीच एकदम शरीर से न्यारा, मैं अधिकारी आत्मा, संपूर्ण अधिकारी, इस शरीर का मालिक, स्वयं को इस गुफा के अंदर विदेही अनुभव कर रही हूँ। मैं विदेही निराकारी आत्मा इस स्वरूप को गहराई से अनुभव कर रही हूँ। मैं आत्मा सारा दिन विदेही होकर कर्मेंद्रियों से कराने वाली संपूर्ण अधिकारी, मैं सहज इस विदेही स्थिति में सारा दिन हर कर्म करते स्वयं को देख रही हूँ। मेरा किसी संस्कार से कोई लटका हुआ लेप छेप नहीं, पुराने संस्कारों से न्यारा, मैं केवल अपने सात गुणों के संस्कारों को कार्य में लगाऊँगी। मैं इन पुराने संस्कारों से संपूर्ण न्यारा हूँ। मैं संपूर्ण अधिकारी आत्मा कर्मेंद्रियों के ऊपर, पाँच तत्वों के ऊपर, माया के ऊपर बाबा ने मुझे संपूर्ण अधिकारी बनाया। मैं आत्मा मालिक इसी अधिकारी स्वरूप को सारा दिन इमर्ज रूप में रखूँगी। अभी मैं विदेही आत्मा एक सेकंड में परमधाम में शिव बाबा के सम्मुख मैं शिव बाप समान विदेही बाबा से सर्व शक्तियों की किरणें स्वयं में अनुभव कर रही हूँ। अभी मैं आत्मा बाप दादा से कंबाइंड होकर, शिव बाप से कंबाइंड होकर, शिव बाबा जो मुझे अधिकार दिया उस अधिकारी स्वरूप को इमर्ज कर रही हूँ। इसी अधिकारी स्वरूप और विदेही स्थिति को सारा दिन कायम रखने का संकल्प उसी स्वरूप में मैं आत्मा इस देह में अवतरित हुई। ओम शांति।
Om Shanti. Thank you Deepti दीदी, सभी का धन्यवाद। एक अनाउंसमेंट है, जैसे कि आप जानते हैं कि कल बफर डे है, तो कल बफर डे पर एक वर्कशॉप रखा गया है कि हम अव्यक्त मुरली को की चर्निंग कैसे करें, कैसे मंथन करें। तो प्रफुल्ल भाई जी इसके बारे में उन्होंने कहा था, तो कल सभी जरूर ज्वाइन करें और इस वर्कशॉप का सभी लाभ लें। तो कॉल में जुड़ने के लिए सभी का धन्यवाद। कल फिर मिलेंगे। Om Shanti. Have a nice day.
Om Shanti. Good day everyone.
Om Shanti. Have a good day to all.
Thanks Bap Dada. Thanks Bap.